तो हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप सभी के लिए लेकर आएं दोस्तों UCIL की तरफ से जो भरती निकल कर आ रही है दोस्तों जिसमें टोटल पोस्ट की बात करें तो 247 है और अंतिमतिती जो होगा दोस्तों 15 अक्टूबर 2019 है तो उसी से रिलेटेड हम आपको और निकली है दोस्तों यहां पर क्यों सुम्हें कि बात करें तो 246 दोस्तों अच्छी खासी उए एक्सपिरियन्स की बात करें तो फ्रेसर यांद की पूरा-पूरी सी मुमियानी की जमसेदपूर में आपको जोब मिलेगी दोस्तों जो की जादू गोड़ा में इस थी था ये कमपणी तो लास्ट डेट बाद लास्ट डेट की बात करें तो पंदरा दस 2019 से दोस्तों तो यहां पर जो है दोस्तों नीचे चलते हैं और देखते हैं जादा जोब को करना चाहते हैं तो दोस्तों आपका जो आईट्य का ट्रेड में चाहिए और इस कंडिशन की बात करें तो में जो है आपका यानि की स्टेंडर टैन में जो है आपका 50% मार्क्स होना चाहिए और अगर आप OBC और General हैं तो और अगर आप STSC हैं तो आपके लिए 45% मार्क्स मांगा गया है साथ में जो है ITI का जो है Certificate में जो है आपका 60% मार्क्स होना चाहिए और NCVT होना चाहिए यानि कि National Counseling of Vocational Training से होना चाहिए आपका ITI और अगर आप SCVT से ITI किये हैं तो दोस्तों आप इसके लिए अपलाई नहीं कर सकते हैं तो एज लिमिट की बात करें तो 18 से 25 वर्स तक आप अपलाई कर सकते हैं अगर आपका 18 वर्स पार हो चुका है और 25 वर्स से अगर आपका काम है तो आप इस फॉर्म को अपलाई कर सकते हैं तो नीचे चलते हैं और देखते हैं और कुछ दिया हुआ है तो दोस्तों सेलेक्शन परसीडियूर की बात करें तो सेलेक्शन ओप कैंडिडेटेट्स विलबी ओन मेरिट वएसिस ऐन्दी वासिस ओप दी माउट्टे नॉपटेन ओडे मैट्रिक और आईटिया माउज को देखते होगे जो है अब description में डाल देंगे और वहाँ से उसका format मिलेगा दोस्तों उसको download करते हुए उसको format में भर देना है form फिर speed post के माधियम से आपको इस address पर भेज देना है तो आप इसका screenshot ले सकते हैं और आप बाद में इसे form में भर के इसको जो है आप screenshot ले लिजे और अपने पास जो है एक जोरक्स कोपी जरूर रखिएगा दोस्तों दोस्तों यही अपडेट था आप सभी के लिए अगर आप इस चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको विडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ भी जरूर करें दोस्तों एक लाइक तो जरूर कीजिएगा दोस्तों और आप किस जीले करहने वाले हैं जरूर कमेंट में कमेंट करें थाकि वहाँ के लिए भी विकन्सिस कोलाई चें तो धन्यवाद दोस्तों जय हिंद जय भारत